नमस्ते। आज मैं फिर से आपके साथ मेरी एक Astro mahavastu remedies की केस शेयर करने वाली हूँ। ये 2018 की बात है। मेरे क्लाइंट, उन्होंने अपने घर का वास्तु पूरा महावास्तु टेक्निक के साथ बैलेंस कर दिया था। जो भी उनकी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स थी वो सॉर्ट आउट हो गई थी। अभी क्या है ना कि मुसीबत जब आन पड़ती है तो एकदम से आ जाती है, बता के नहीं आती। कुछ उसी प्रकार ये हादसा हुआ। क्या हुआ कि मेरे क्लाइंट की माँ, आप उसके मतलब उनके जो बड़े भैया थे उनके साथ और कुछ पहचान वाले जो थे नज़दीकी दोस्त, उनके साथ तीर्थ यात्रा पर चले गए और उनके साथ सारी उनकी दवाइयाँ, जो भी मतलब जो बीपी की या वगैरह जो भी दवाइयाँ लगती है वो सारा इंतज़ाम करके वो सारी दवाइयाँ लेने के लिए बोल के मेरे क्लाइंट ने उन्हें वहाँ जाने के लिए वो छोड़ आए थे। पहले 2-4 दिन तो कुछ बात नहीं थी, बहुत अच्छे से सब चल रहा था, सारे लोग खुश थे, एंजॉय कर रहे थे उनका ट्रैवलिंग। और एक दिन क्या हो गया कि वो किसी मंदिर में दर्शन के लिए गए थे और अचानक से क्लाइंट की माँ को चक्कर आ गया। तुरंत उनको होटल की रूम में ले लिया गया और डॉक्टर को बुला लिया गया। डॉक्टर ने जांच की और उन्हें लगा कि शायद धूप की वजह से या जो भी भागदौड़ होती है ट्रैवलिंग के बीच में तो उसकी वजह से हुआ होगा। तो डॉक्टर ने कहा कि 1-2 घंटे आराम करें और फिर देखा जाए। 2-3 घंटे बाद भी उनकी तबीयत नॉर्मल नहीं थी। कुछ उन्हें अजीब सा महसूस हो रहा था, सर में बहुत भारीपन लग रहा था। तो ऐसे डिसाइड हुआ कि इन्हें अस्पताल में भर्ती किया जाए और जो भी इसेंशियल टेस्ट्स है वो वहाँ पर करवा दिए जाए। इसलिए उनके साथ उनके भाई और जो भी ग्रुप के मेंबर थे वो उन्हें लेके अस्पताल पहुंच गए। अस्पताल में उन्होंने सारी टेस्ट करवाना स्टार्ट कर दिया और डॉक्टर को कुछ डाउट आ गया था तो उन्होंने उन्हें MRI करने के लिए बोला। तब तक मेरे क्लाइंट को ये खबर पहुंच गई थी कि माँ की तबीयत अचानक से कुछ बिगड़ गई है। तो वो भी घबरा गए कि क्या हो सकता है, ऐसे क्या हो गया। और उन्होंने मुझे फ़ोन करके बताया कि कुछ ऐसे ऐसे मामला हो गया है, तो क्या किया जाए। अब माँ तो बहुत दूर थी, तो मैंने उन्हें कहा कि आप माँ की बर्थ डिटेल्स मुझे दे दीजिए, मैं देखती हूँ क्या प्रॉब्लम कुछ है या कैसे निपटा जा सकता है। तो तुरंत ही मैंने बर्थ डिटेल्स लेके माँ की पत्री बनवाई। जैसे ही मैं पत्री पर काम कर रही थी तो मुझे पता चला कि माँ की पत्री में शनि की अंतर्दशा शुरू हो गई है और शनि महाराज बैठे हैं 12वें बक्से में। ये 12वां बॉक्स, जिसे हम हॉस्पिटलाइजेशन या वीकनेस के लिए जानते हैं, वहां से शनि माँ की छठे बॉक्स पर, जो कि बीमारियां, इलनेस, ये जो भी चीज़ें रहती है, उन पर बैठे राहु पर निगेटिव एस्पेक्ट दे रहे थे। तो मैं और भी डिटेलिंग कर रही थी, तब तक मुझे फिर से क्लाइंट का फ़ोन आ गया और क्लाइंट ने बताया कि जो MRI चली थी वहाँ पर रिपोर्ट आ गए है कि माँ की ब्रेन में खून की एक छोटी सी गांठ हो गई है और उसकी वजह से ब्रेन में प्रेशर कुछ बढ़ गया है और फौरन ऑपरेशन करवाना पड़ेगा, नहीं तो ब्रेन हैमरेज हो सकता है। कंडीशन बहुत ही critical थी। डॉक्टर्स ने इमीडिएटली ऑपरेशन करने के लिए बोला। तो यहाँ पर क्लाइंट बहुत ही टेंशन में थे, मतलब यहाँ से वो उठकर वहाँ जाए भी तो उन्हें फ़्लाइट की बुकिंग करवानी थी और मतलब बहुत ही टेंशन का मामला था। वो कुछ कोशिश ही कर रहे थे और उन्होंने मुझे कहा कि ये इमरजेंसी है और ऐसे ऐसे हुआ है, तो क्या हम कुछ कर सकते हैं यहाँ से? तो मैंने कहा आप घबराइए मत, आप तुरंत ही अपनी माँ के पास चले जाइए, तब तक मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। और मैंने देखा कि जैसे मैंने आपको बताया कि 12वें बॉक्स से शनि 6th यानी छठे बॉक्स पर जो राहु बैठा था उस पर निगेटिव एस्पेक्ट दे रहा था और तभी उनकी मर्क्यूरी की महादशा चल रही थी। तो ये बुध की महादशा की वजह से उनका 8वां बॉक्स था, जो भी दर्द का या पीड़ा का बॉक्स माना जाता है, वो भी पहले से ही एक्टिव था। तो यहाँ पर मामला कुछ critical ही था। मैंने क्लाइंट के घर पर, मतलब उनकी वाइफ को फ़ोन किया, क्योंकि क्लाइंट तो अब निकल पड़े थे अपनी माँ को देखने के लिए। तो मैंने उनकी वाइफ को फ़ोन किया और बताया कि जल्द से जल्द छठे बॉक्स में जो राशि थी वहाँ से जो भी शनि की चीज़ें आ रही थी, जो भी शनि की प्रभुत्व में चीज़ें आती है, ऑब्जेक्ट्स आते हैं, वो तुरंत ही वहाँ से हटवा दिए जाए। वैसे ही 12वें बॉक्स में जो शनि की वहाँ पर जो राशि थी उसकी दिशा से भी ये सारी चीज़ें हटवा दी जाए और देखेंगे क्या होता है। हम तो अपनी ओर से सारी कोशिशें कर सकते हैं, बाकी रिजल्ट तो ऊपर वाले के हाथ में है। लेकिन यहाँ पर जैसे मैंने कहा, उनकी वाइफ ने वो छठे बॉक्स से सारी की सारी चीज़ें वहाँ से हटा दी। छठे बॉक्स में एरीज राशि थी, तो एरीज की दिशा में जो भी चीज़ें आ रही थी वो सारी हटा दी गई। वहाँ पर ऑपरेशन स्टार्ट हो चुका था और कंडीशन critical थी और डॉक्टर ने वैसे भी बताया था कि ऑपरेशन तो करवा देंगे लेकिन और 1-2 दिन उन्हें अंडर ऑब्जर्वेशन देखना पड़ेगा। यहाँ पर घर में ये सब चीज़ें कर दी और वहाँ पर मेरे क्लाइंट भी माँ के पास पहुँच गए थे। रात को फ़ोन आ गया कि ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया है, अभी हम लोग इंतज़ार करेंगे उनकी रिकवरी का। फिर मैंने उनकी पत्री देखी और जो उनका 5वां बॉक्स था, जो कि सॉल्यूशन का माना जाता है, वहाँ पर भी कुछ ऐसी चीज़ें कर दी और वो एक्टिवेट कर दिया ताकि उनकी रिकवरी फास्ट हो जाए। उसी के साथ 11वें बॉक्स को भी जोड़ दिया गया। और सबसे आनंददायी खबर ये थी दूसरे दिन रात को, कि अब माँ आउट ऑफ डेंजर है, आप उसे ले जा सकते हैं अपने घर, ऐसे डॉक्टर ने कहा है। तो ये खुशी का मौका फिर से मेरे क्लाइंट को मिला सिर्फ और सिर्फ Astro mahavastu remedies की बदौलत से, और इसका सारा श्रेय हमारे डॉक्टर खुशदीप बंसल इनको जाता है, क्योंकि इन्होंने ही एस्ट्रो और वास्तु का मिलाप करके ये कुछ मिरेकुलस चीज़ें इन्वेंट की है। तो ऐसे ही कुछ कहानी और किस्से सुनते हैं अगले वीडियोस में। तब तक के लिए आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद।
हर घर होगा महावास्तु।